आज है महासिवरात्री और आज मंगलवार का दिन भी है तो सुवा सुवा ये उट गई है और ये देखी सुवा सुवा पूजा भी हो गई सुवा सुवा पूजा ने पूजा कर लिया है और अभी ये जा रही है मंदिर सुसाइटी की ही मंदिर में कुछ ढूंड रही है तो इसी को ले जा इसे दूद ढ़कता है क्या हुआ है है हुआ है उसमें दाले चाय वाले चाय वाले में रब दूदू है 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 कैसे हैं आप लोग वेलकम टू दी ब्लॉग सो आज है महाशिवरात्री तो पूजा हो गई है मेरी खाना सब्जी बन चुकी है आप में जारी बहुत तेज धूप आज लग रहा है मतलब अशिवरात्री न तो मैं भी गई थी मंदिर गई थी तो आज देखके लग रहा था कि बहुत तगड़ी वाली गर्मी होने वाली है आज बहुत जादा मतलब बाहर गर्मी मतलब ठन रिदम खतम बिलकुल खतम लगी नहीं रहता बिना स्वेटर के में गई ती एसे तो ठन बिलकुल ही खतम है तो अब मैं जारी हूँ खाना बनाने के लिए सबजी बन चुकी है पूरी बनाऊंगी और आज बनाऊंगी मैं सिवेई तो फटाफट से करती हूँ क्योंके तक्ष के पापा को तो जाना है ऑफिस तक्ष अभी सोय उससे पहले जल्दी से निप्टालिया जाएगा मना महाश् यतली करीशन इकला के थाप में काम स्थार्ट करते हैं तो कि अभी मैं सिवेई बनाने के लिए रख रहे हूँ इसी उफखहुने में आज बना दिती हूँ थोड़ा है घी और घीडाने गीःणने के बाद मना दोंगे तो गारी हो जाती है इसलिए तो इससे थोड़ा सा इ इसमें दूद डालती हूँ अच्छे से पका के यह देखिए अभी color change नहीं हुआ है दिरे दिरे एकदम slow आच में करना है क्योंकि यह जलती भी बहुत जल्दी है इसलिए इसको चलाते रहना पड़ता है वरना जल जाती है यह तो इसलिए इसको चलाते रहोंगी जब हलका सा इसका color जब change हो जाएगा तब मैं इसमें दूद डाल के पकाऊंगी तो आज यह सबजी तो मेरी बनी चुकी है तो यह दिखिए आप color आप देखी रहे है चेंज हो गया एकदम light brown सा हो गया है तो अब मैं इसमें डाल दीती हूँ दूद दूद ना इसमें मलाई वाला ही ड पक्तिय सिवै के साथ तो अच्छा लगता है तो मैंने इसमें यह कर दिया है अब मैं साइड में दूसरे चुले में मैं सोच्री में पूरी बना दूँ वनना लेट हो जाएगा इंको तो जब इसमें अबाल आ गया था तो मैंने इसमें डाल दी है चीनी और अपने हिसाब स जितना आप खाते हैं लाइट मीठा खाते हैं तेज मीठा खाते हैं जो जैसा खाते हैं अपने साप से डाल सकते हैं तो वो डाल दिया है वह वैसे खा लेगा लेकिन उसको पता नहीं क्या प्राब्लम है अगर खीर में हलवे में अगर होता है तो नहीं खाता है यह देखी मेरी सबजी बन गई है आलू मटर और गोबी खी और एक तरफ मैंने कडाई चाहा दी है इसके लिए पूरी बनाने के लिए तो मैं पूरी च कर लेंगे तो यह चले जाएंगे उसके बाद में फ्री होंगी बाकी का काम फिर करोंगी तो आज सुबह शिवरात्री के मौके पर यही बनाया है मैंने सिवह जल्दी बाजी मेंना क्योंके यह बहुत जल्दी आफिस के लिए निकलते है आठ बजे तक इंको निकलना होता ह आठ से सबा आठ तो इसलिए मैं बना दीती हूं तो खाना खाके जाते तो ठीक रहता है पूरा दिन फिर आप भी टेंशन फिर रहते हो इसलिए तो यह देखिए गर्म गरम पूरी बन चुकी है आजाई है आप लोग भी खा ली जी है तो अब मैं मिलती हूं आप से बाद म सब कामने बटा के हांजी तो अभी हो गया सारा काम खा पीके में हागा है मैंने अराम भी कर दिया मता अभी नहीं हुआ बहुत देर होगे क्योंकि मैं खा के फिर सो गई थी थोड़ी देर मैं सो ही क्या थी नीन तो नहीं आती है मताल लेटी कि आज तक्ष की छुटी ती अपने घर फोन के मामी से बात किया एक दो और लोगों से फोन पर बात की है यह होता है घर पर रहते तो इसको फोन मिला लो जब टाइम मिलता है तो यही चल रहा था और आज शिवरातरी सी तो मैं याद कर दी वही बच्पन की बाते हम लोग क्या करते थे आप लोग जानते होंगे जो हमारे घर के मेरा जहां घर है उसके पास एक बहुत बड़ा शिव मंदिर है तो मैं अज ममी से पूछ ले थी कि आज महां भांग बिल रहे है क्या है तो हम लोगों को ना बच्पर में बड़ा क्रेज होता था कि हम सुनते थे ना भांग पी तो ऐसा होता ह मंदिर में तो ऐसी नॉर्मल परशाद की तरह बनाते हैं तो हम लोगों को बड़ा क्रेज है तो हम भी भांग पीएंगे और देखेंगे की नशा होता है नहीं होता है तो हम लोग लाइन में लग जाते थे भांग लेने के लिए और पी के देखते थे मीठे पानी की तरह ल तो मैं त्यूच है कि रहा है तुझा शुँदी कमी पैसे यहास को थो सुझा, मुछी को पर महीं है अज रहाग अज़मी रहा है तो भांग बंधी है हमारे हमारे नहीं पमंदिर में मिलती है इस मिल्ते है आज घर होती तो जरूर जाया जाता है मंदिर में ग्लास लेके भांग लेने के लिए तो बस आज का दिन ऐसे ही खतम हो गया मैंने का फिर मुझे याद आया कि मैंने ब्लॉक का एंड भी ने किया था चलू ब्लॉक का भी एंड कर लेती हूं आप से बाद भी हो जाएगी और देखते हैं क्योंकि तक्ष का कल से एक्जाम स्टार्ट है और मतब होली से पहले में भी खतम हो जाएगे जाहिए पहले पूरा ओरल होगा फिर रिटन होगा चोटे बच्चे या ने तो इनका ऐसे होता है एक बारी में नहीं होता है तो आजकल थोड़ा सा इसले भी बीजी डरी में टेखते हैं क्योंकि अगजाम काल से स्टार्ट हो जाएंगे तो इसके साथ लगना पड़ेगा मुझे छोटा है बच्चे भूल जाते है उनको तो एक्जाम का कुछ मतलब तो पता नहीं तो खेल में लगना लाता है उसको कोई मतलब नहीं है कुछ भी कर लो मैंने बाल भी नहीं मैंने बाल भी नहीं बनाई मैं आके बस अबी सोफे में बैठी आज मन दुपैरों कि अब हवा चलने लगी है ठंडी और तो मैंने स्वेटर पहन ली जब कि मौसम नहीं हो रहा है कि कभी एकदम सुबा इनी तेज गर्मी थी मैं बता रही थी ना आप लो होली में ग् Councillor करेंगे एसा तो कुछ खास नहीं है कर पर मनाएंगे लेकिन क्या मैं चलना यान को कि हैने का मताना मनंभी नहीं करता है याव ऑलिखता यार डिंग को थोड़ के जये ना अपना वह थारी हई रहा है चलिए फिर अभी मैं इस व्लॉग का भी एंड कर देती हूँ जल्दी ही मिलूँगी नए व्लॉग में आपके साथ जब तक के लिए बाई बाई